जय हिंद। अगर आपने Indian navy tradesman का एग्जाम दिया है तो आज हम आपको बहुत ही अच्छी खुशखबरी जो सुनाने वाले हैं। आज इस वीडियो में हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे आपके एग्जाम के लेवल के बारे में कि आपका जो एग्जाम हुआ है उसमें कंपटीशन किस लेवल का कंपटीशन जो हो रहा है, जो एग्जाम आपका हुआ था उसमें टोटल कितने कैंडिडेट ने जो है एग्जाम दिया है, कितने कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किया था, अभी जो मुंबई का एग्जाम बचा है तो उस मुंबई के एग्जाम में कितने कैंडिडेट का जो है एक एग्जाम देना बाकी है, इस वाले एग्जाम में क्या आपका नॉर्मलाइजेशन होगा, इन सभी पॉइंट्स का आपके CUT OFF पर क्या असर रहने वाला है और भी बहुत सारे पॉइंट जो है इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ कोई भी डाउट पूछने से पहले वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो देखिएगा यहाँ पर जो भी मैं NAVY tradesman से रिलेटेड आपको पॉइंट बताने वाला हूँ उसका सीधे जो आपके एग्जाम से रिलेशन बनने वाला है, तो प्लीज़ आप धैर्य बनाए रखिएगा। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि आपके फॉर्म कब स्टार्ट हुए, तो देखिए आपके फॉर्म जो स्टार्ट हुए थे वो थे बाईस दो दो हज़ार इक्कीस, यानी कि बाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस आपके फॉर्म स्टार्ट हुए थे। आपके फॉर्म के लास्ट डेट कब थी, वो थी आपके सात तीन दो हज़ार इक्कीस, यानी कि सात मार्च दो हज़ार इक्कीस आपके फॉर्म की लास्ट डेट थी। अब यहाँ से क्या बात निकल के आई है कि देखिए जो आपको टाइम मिला था किस चीज़ के लिए, एग्जाम के लिए, तो कितना मिला था आपके फॉर्म भरने के लिए, आपको कितने दिन मिला था, बाईस से लेकर सात के बीच आपको टोटल चौदह दिन का टाइम मिला था फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। यानी कि इस प्रोसेस के बीच आपने केवल और केवल अपने फॉर्म पे जो है ध्यान दिया था कि हाँ मुझे अपना फॉर्म अप्लाई करना है। उसके बाद अगर बात करें एग्जाम की, तो आपको एग्जाम के लिए कितना टाइम मिला, देखिएगा सात मार्च लास्ट डेट थी, बीस से बाईस मार्च को आपके एग्जाम स्टार्ट हो गए थे। तो आपको प्रिपरेशन के लिए कितना टाइम मिला, सिर्फ और सिर्फ बारह दिन। ये भी पूरे नहीं मिले थे क्योंकि जिनका बीस को एग्जाम था वो उन्नीस अठारह को एग्जाम के लिए अपने घर से निकल चुके थे। यहाँ तो यहाँ पर मैं बारह की बजाय अगर आपको दस दिन कहूँ तो वो ठीक रहेगा एग्जाम की प्रिपरेशन करने के लिए जो आपको टाइम मिला था उसके बारे में। तो इसी कारण, किस कारण से जो फॉर्म आपके अप्लाई हुए थे इसके जो दिन दिए गए थे आपको इतने कम दिन की वजह से, आपको पता कि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था लेकिन पूरा फॉर्म जो अप्लाई नहीं कर पाए। किसी का फॉर्म बीच में अटक गया था, किसी की फीस नहीं कटी थी, किसी का फॉर्म गलती से गलत भरा गया था। बहुत सारे रीजन थे जिनकी वजह से बहुत सारे फॉर्म जो वो रिजेक्ट हो गए थे। बहुत सारे कैंडिडेट इन कम दिनों की वजह से जो फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए थे। तो हम कह सकते हैं कि स्मॉल अमाउंट यानी कि बहुत ही कम नंबर जो है ऐसे थे जिन कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किया था। तो यहाँ पर एक छोटा सा डाटा हम मान सकते हैं फॉर्म अप्लाई करने का। रीज़न मैंने आपको बता दिया कि पहली बात तो इसमें टाइम कम मिला था, दूसरी बात जो सबसे मेन बात आपको आपका टाइम ही है। अगर दूसरी बात करें तो आपकी क्वालिफिकेशन की, आपको पता है कि ये फॉर्म केवल और केवल आईटीआई वाले कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते थे। तो आपको पता है कि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो या तो ओवरेज हो, हो चुके थे या फिर बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं जिनको अवेयरनेस नहीं होती है एग्जाम के बारे में। क्लियर है, क्योंकि आपको पता है कि NAVY tradesman का जब navy का जब हम नाम सुनते हैं बहुत से कैंडिडेट के मन में यही सवाल उठता है कि इसको केवल और केवल टेक्निकल बंदे ही अप्लाई कर सकते हैं। तो आईटीआई वाले बंदे, बहुत से बंदे ऐसे थे जो इससे अवेयरनेस नहीं थे, तो इसी कारण से इसकी क्वालिफिकेशन से, इसी के टाइम की वजह से जो है एक स्मॉल अमाउंट यानी कि बहुत ही कम बच्चों ने जिसका फॉर्म अप्लाई किया था। तो अब अगर बात करें तो कितने टोटल फॉर्म भरे गए थे इस एग्जाम के, तो यहाँ पर जो टोटल फॉर्म का डाटा आपको बता रहा हूँ ये है डेढ़ लाख, और ये मैं अपनी तरफ से नहीं बल्कि आरटीआई किसी कैंडिडेट ने लगाई थी और उसी ने जो जानकारी हमारे साथ शेयर की थी। एग्जैक्ट डाटा मुझे पता नहीं है, याद नहीं है, लेकिन हाँ केवल और केवल यहाँ पर सौ दो सौ का फर्क हो सकता है। जो आपके फॉर्म अप्लाई हुए हैं वे डेढ़ लाख के करीब जो आपके फॉर्म अप्लाई हुए हैं। हो गई पहली बात आपकी ये। अब बात करें total attendance की, तो ये भी आरटीआई से ही डाटा आपको पता लगा है कि एक लाख के करीब जो है अटेंडेंस है, यानी कि जो अटेंडेंस है आपकी वो 70 से 75% के बीच जो टोटल कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किया था, और जो अटेंडेंस है वो आपकी एक लाख के करीब आपकी अटेंडेंस रहने वाली है। अब बात हो गई है, तो ये भी आपको जो डाटा मैं बता रहा हूँ ये बिल्कुल ऑफिशियल डाटा आपको देखने को सुन, मिल, देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर अगर बात करें अब टोटल फॉर्म देखिए कितने भरे गए थे, डेढ़ लाख के करीब भरे गए थे। अब इसमें से आपको पता है कि टोटल फॉर्म अगर डेढ़ लाख भरे गए थे तो इसमें बहुत सारे फॉर्म ऐसे थे जो बीच में अटक गए थे, जो रिजेक्ट हो गए किसी कारण से, जैसे कि किसी ने फीस नहीं भरी, किसी का फॉर्म अधूरा ही रह गया, किसी ने फॉर्म गलत भर दिया। तो इस कारण से हम मान सकते हैं कि बीस से पच्चीस हज़ार फॉर्म जो है रिजेक्ट हो गए थे। अब यहाँ पर पच्चीस हज़ार छोड़ दीजिए, चलिए बीस हज़ार ही मान लीजिए, तो डेढ़ लाख में से जब हम बीस हज़ार घटाते हैं तो कितना डाटा हमारे पास बचता है, वो बचता है एक लाख तीस हज़ार का। तो टोटल फॉर्म जो है कितने एक्सेप्ट हुए, एक लाख तीस हज़ार। ये मैक्सिमम बोल रहा हूं मैं, यहाँ पर आप लोग एक बीस एक पंद्रह भी मान सकते हैं, लेकिन ये मैं आपको मैक्सिमम बता रहा हूं ताकि आपके मन को डाउट ना रहे। तो एक लाख तीस ने जो फॉर्म अप्लाई कर दिया। अब बात करें कि एक लाख तीस ने फॉर्म अप्लाई किया और एक लाख बच्चों ने total attendence जो है दी है, तो आप लोग मान सकते हैं तो जो डाटा बचा वो कितना बचा है, तीस हजार। यहाँ पर हमारे पास डाटा बच चुका है कि टोटल फॉर्म में से एक लाख तीस हजार, एक लाख बच्चे अब पहुंच चुके हैं। तो कितने बच्चे बचे, तीस हजार। और ये तीस हजार बच्चे कौन से बच्चे हैं, ये तीस हजार बच्चे हैं मुंबई वाले। अब तीस हजार में से बीस हजार मैंने क्यों कहा है, देखिएगा, बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन। आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन के कारण ऐसे बहुत से कैंडिडेट होंगे जो इस बीमारी से जो है इसके संक्रमण के दायरे में आ चुके हैं, इससे प्रभावित हो चुके हैं। तो कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं और कुछ candidate other region other region के भी हो सकते हैं। अदर का मतलब क्या है मेरा कि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे जो एग्जाम देने नहीं जाएंगे या फिर टाइम पर नहीं पहुंच पाएंगे, बहुत सारे रीजन हो जाते हैं। तो यहाँ पर तीस में से मैं जो एक डाटा कहूँगा, मे भी शायद आपके बीस हज़ार कैंडिडेट ऐसे होंगे जो आपके मुंबई के एग्जाम देने वाले अब बचेंगे। तो बीस हज़ार कैंडिडेट हम मानकर चल सकते हैं कि अब उनका मुंबई वालों का एग्जाम जो है वो बचा है। अब बात करें इस एग्जाम में क्या आपका नॉर्मलाइजेशन होगा, तो साफ साफ एक सौ एक परसेंट जानकारी सही है कि आपका नॉर्मलाइजेशन इस एग्जाम में जो है वो नहीं होने वाला है। होगी बात क्लियर। अब बात करेंगे कि अगर नॉर्मलाइजेशन नहीं होता है तो ये तो हमारे साथ नाइंसाफी होगी जिन कैंडिडेट ने पहले एग्जाम दिया था। तो आपको बता देते हैं कि ये भी आप लोग 99% आप मान के चल सकते हैं कि जो आपका एग्जाम का लेवल होगा मुंबई वालों का, उनका डिफिकल्ट होगा 99%। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि उनको प्रिपरेशन के लिए जो टाइम बहुत ही ज़्यादा मिल चुका है और इसी कारण से इनका एग्जाम का लेवल भी टफ होगा। ये बात हम बिल्कुल साफ साफ मान सकते हैं। तो देखिएगा, अगर हम बात करें कॉम्पिटिशन की, ये कंपटीशन के बाद हमने जो जो पॉइंट डिस्कस किए हैं उसी के आधार पर हमको बता रहा हूँ। सबसे पहले टोटल फॉर्म कितने अप्लाई हुए थे, आपको टाइम कितना मिला था, आपको प्रिपरेशन के लिए टाइम कितना मिला था, फॉर्म अप्लाई करने के लिए टाइम कितना मिला था, पहला पॉइंट ये। उसके बाद अटेंडेंस, एग्जाम में कितने बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया और फॉर्म अप्लाई करने वाले कितने कैंडिडेट एग्जाम देने गए थे, ये आपको पॉइंट हो गया। आपको टाइम जो है प्रिपरेशन के लिए फॉर्म के लिए कितना मिला था, आपका ये पॉइंट हो गया। आपका एग्जाम को जो लेवल रहा था वो आपको पॉइंट हो गया। तो इन सभी पॉइंट्स को देखकर हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका जो एग्जाम का कंपटीशन का लेवल था वो बहुत ही टफ होकर बिल्कुल ना के बराबर है। अगर मैं टफ कहूँ तो आपका एग्जाम का लेवल जो है वो नॉर्मल ही रहा है। और ये जो सबसे मेन आपका जो फैक्टर है वो आपकी अटेंडेंस का और फॉर्म अप्लाई करने का है, क्योंकि जितने बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया और जितने बच्चे एग्जाम देने गए उसको देखकर हम ये बिल्कुल साफ साफ कह सकते हैं कि आपका जो कंपटीशन का लेवल है वो नॉर्मल ही रहने वाला है। यानी कि अगर आपने एग्जाम दिया है और कट ऑफ के अगर आप आसपास हैं, कट ऑफ की वीडियो का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप लोग देख सकते हैं कि कितने अगर आपके नंबर हैं तो आप जो है अपने सिलेक्शन के आसपास हैं। तो ये था हमारा आज का इंडियन navy tradesman के एग्जाम के कंपटीशन के ऊपर एक एनालिसिस। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर पसंद आई होगी। तो जिस किसी का भी एग्जाम बचा है और जिस किसी का भी रिजल्ट आना बाकी है उन सभी को हमारे तरफ से ऑल द बेस्ट. अपनी तैयारी में जुड़े रहिएगा। जिनका रिजल्ट है वो बस वेट कीजिएगा अपने सिलेक्शन का। तो ऑल द बेस्ट सभी को हमारी तरफ से। वीडियो कैसे लगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको कोई कमी लगी है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उसको भी हम दूर करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। कोई डाउट है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल सक्सेस एजुद को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो जुड़े रहिए। Thanks for watching and keep supporting. जय हिंद।